Guys welcome to technical minds. कैसे हैं आप सब लोग? तो कैसे airlines management system Java project इसका दूसरा वीडियो है। इस वाली वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं अपने पूरे प्रोजेक्ट को डेटाबेस से कैसे कनेक्ट करते हैं। तो इस पूरे प्रोजेक्ट में अगर आपको नहीं पता क्या हो रहा है, कैसे हम इसमें वर्क करेंगे, तो मैंने वो सारा पूरा मॉड्यूल फर्स्ट वाली वीडियो में बताया था, पूरा ओवरव्यू कि ये पूरा प्रोजेक्ट वर्क कैसे करता है, ठीक है। कौन कौन से मॉड्यूल्स इसमें मैंने ऐड किए हैं और एडमिन का क्या काम है, एम्प्लॉय का क्या काम है यहाँ पे, और यूजर कैसे इसको लॉगिन और कैसे हम टिकट बुक कर सकते हैं, कैसे फ्लाइट को कैंसिल कर सकते हैं, कैसे इसका बिल जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो वो सारी डिटेल मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ पहली वाली वीडियो में। अगर आपने वो नहीं देखी तो प्लीज जाकर उसको चेकआउट कर लेना, मैंने उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या फिर आप यहाँ पे जाकर प्ले लिस्ट में मेरे चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हो उस वीडियो को, ठीक है। उसके बिना ये सारा पूरा प्रोजेक्ट समझ में नहीं आने वाला है आपको, ठीक है। तो अगर सबसे पहले आपको किन किन चीजों की नीड पड़ने वाली है उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं अगर आपको यहाँ पे लिख के बताऊँ, सबसे पहले आपको अपने सिस्टम में जावा JDK download करना पड़ेगा। आपके सिस्टम में ऑलरेडी है, वेल एंड गुड, अगर आप नहीं है तो आप यूज कर सकते हो उसको, मतलब डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। जावा JDK का 12 वर्जन यहाँ पे यूज कर रखा है, ठीक है। अब उसके बाद जब आप जावा JDK download कर लोगे तो आपको यहाँ पे NetBeans install करना पड़ेगा। NetBeans का आप यहाँ पे वर्जन यूज कर सकते हो कोई सा भी, ठीक है। बट मैंने यहाँ पे 11.3 वर्जन यूज किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपके पास MySQL होना चाहिए। यहाँ पे अपने सिस्टम में मैंने MySQL का 8 वर्जन यूज किया हुआ है, ठीक है। मतलब मैंने 8 वर्जन डाउनलोड कर रखा है। अब आपके सिस्टम में डाउनलोड नहीं है तो डाउनलोड करने का लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप स्टेप बाय स्टेप जाके वीडियो देख के कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हो, ठीक है। इतना गई सब कुछ डाउनलोड होने के बाद आपको सिंपल अपने NetBeans open करना है। NetBeans open करने के बाद आपको फाइल पे जाना है। फाइल पे जाकर हम एक न्यू प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है। तो मेरे को जाना है न्यू प्रोजेक्ट पे। न्यू प्रोजेक्ट में जाने के बाद मेरे को सेलेक्ट करना है जावा विद आंट। फिर मेरे को यहाँ पे जावा एप्लीकेशन सेलेक्ट करना है। उसके बाद मैं यहाँ पे सिंपल इसको नेक्स्ट करूंगा। अब नेक्स्ट करने के बाद गाइस मेरे को यहाँ पे अपना पूरा प्रोजेक्ट का नेम देना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे Airlines Management System दे देता हूँ, सिंपल शॉर्टकट में AMS में यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको ये जो यहाँ पे चेकबॉक्स क्लिक हो रखा है इसको अनचेक करना है। क्रिएट मेन क्लास हमको ऑटोमेटिक नहीं बनानी, हम खुद से बनाएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपल इसको फिनिश कर दूंगा। फिर यहाँ पे मेरे प्रोजेक्ट की फाइल बन जाएगी। यहाँ पे फाइल बनने के बाद सिंपल मेरे को लाइक लेफ्ट साइड में सोर्स पैकेज पे क्लिक करना है। सोर्स पैकेज पे जाके आपको यहाँ पे राइट क्लिक करके न्यू पैकेज बना लेना है, ठीक है। हम यहाँ पे न्यू पैकेज बनाएंगे क्योंकि पैकेज बनाने का एक बेनिफिट ये है, लाइक हम पब्लिक क्लास और पब्लिक मेथड को किसी भी क्लास में यूज कर सकते हैं विदाउट क्रिएट, मतलब उनको दोबारा क्रिएट हमें नहीं करना पड़ेगा, हम एज ए ऑब्जेक्ट उनको यूज कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी क्लास को ऑब्जेक्ट बना के। जैसे मैं यहाँ पे इस वाले पैकेज का नाम भी मैं AMS देता हूँ, ठीक है, Airlines Management System मैंने यहाँ पे पैकेज का नाम दे दिया। अब मैं सिंपल यहाँ पे इसको फिनिश करूंगा। फिनिश करने के बाद मेरा पैकेज बन चुका। अब इस वाली पैकेज के अंदर ही हम सारी क्लासेस बनाएंगे गाइस, ठीक है। मैं जैसे यहाँ पे क्लास पे मैंने क्लिक किया तो सबसे पहले मेरा डेटाबेस से कनेक्शन बनेगा। तो मैं यहाँ पे कनेक्शन बनाने के लिए यूज करता हूँ कनेक्शन क्लास, यहाँ पे लिखता हूँ कनेक्शन क्लास, ठीक है।
अब यहाँ पे आप अंडरस्कोर भी लगा सकते हो कनेक्शन क्लास के, बट मैं नहीं लगाता, मैं दूसरे वर्ड का नेम कैपिटल से स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। आप लोग अपनी मर्जी से कैसा भी कर सकते हो। बाकी सारी डिटेल ठीक है। यहाँ पे सोर्स पैकेज है, पैकेज का नेम AWS है, बाकी पूरा फाइल वाइल को हमको कुछ नहीं छेड़ना। फिनिश पे क्लिक करना है। फिनिश पे क्लिक करने के बाद जितने भी कमेंट्स वगैरह आएंगी वो सभी यहाँ से हम हटा देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे सिंपल आने के बाद देखोगे आप तो पूरा पैकेज का नेम आएगा सबसे स्टार्टिंग में और हमारी क्लास बन के आएगी। यहाँ पे पब्लिक क्लास है, कनेक्शन क्लास। अब इस पैकेज का बेनिफिट क्या है ये मैं बताऊंगा आपको नेक्स्ट क्लास में, because मैं नेक्स्ट क्लास में यूज करने वाला हूँ, तो पूरे पैकेज को यूज करूंगा तो तभी आपको समझ में आएंगी चीजें, ठीक है, वन बाय वन। अब इसमें आने के बाद सिंपल गाइस मैं यहाँ पे कुछ लाइब्रेरी को इंपोर्ट कर लेता हूँ जो जिनकी मेरे को नीड पड़ने वाली है। तो सिंपल मैं यहाँ पे लिखूंगा import java.sql library, ठीक है, sql.star। SQL के अंदर जितने भी मेथड्स और क्लासेस होंगे वो मैं यूज कर सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब सिंपल मैं यहाँ पे कुछ पब्लिक दो मेथड बनाऊंगा लाइक कनेक्शन क्लास के, ठीक है। कनेक्शन क्लास का बनाता हूँ मैं कौन, और स्टेटमेंट क्लास का एक दो नया मेथड, नया मतलब वेरिएबल बनाऊंगा मैं, ठीक है, स्टेटमेंट STM, ठीक है, सेमीकोलन। अब मैं आपको बता दूंगा अगर आपको JDBC नहीं आता, लाइक डेटाबेस कैसे कनेक्ट करते हैं या फिर JDBC कुछ मेथड फंक्शन नहीं पता आपको, तो आप लोग चैनल पर जाओगे ना मेरे, तो आपको नीचे स्क्रॉल करोगे मेरे होम पेज को, यहाँ पे होम पेज को नीचे स्क्रॉल करोगे, एक JDBC की पूरी सीरीज है जहाँ पे मैंने लगभग 6 to 7 videos बनाए हैं, पूरा हिंदी में एक्सप्लेन किया है, मेरे खुद के बने हुए नोट्स थे, आप उनको जाकर भी चेकआउट कर सकते हो, तो आप वहां से सीख जाओगे, ठीक है। फिर उसके बाद मेरे को क्या करना है, यहाँ पे मेरे को कनेक्शन क्लास जो बनाई थी मेरे को उसका बाय डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर बनाना है। बाय डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर बनाने के बाद सिंपल मेरे को यहाँ पे ट्राई कैच लगाना है, because जितना भी कोडिंग होती है डेटाबेस की वो ट्राई कैच के अंदर होती है, अदरवाइज वो कभी कभी एक्सेप्शन भी आती है तो वो ऑटोमेटिक हैंडल हो जाती है, ठीक है। सॉरी, प्रिंट स्टैक ट्रेस के थ्रू मैं यहाँ पे जो भी एक्सेप्शन आएगी वो ऑटोमेटिक हैंडल हो जाएगी। ये पूरा एक मेथड होता है जो कि एक्सेप्शन को हैंडल करके ऑटोमेटिक उसको फैच कर लेता है, ठीक है, मतलब उसको फैच करके ऑटोमेटिक हैंडल कर लेता है उसको। अब सिंपल मेरे को यहाँ पे सिंपल, अब गाइस इतना मेरा हो चुका, पूरा एक स्ट्रक्चर बन चुका है इस पूरी क्लास का। अगर मैं इसको यहाँ से अभी भी रन करता हूँ तो यहाँ पे एक एरर आएगी like main class does not found, ठीक है। यहाँ पे देखोगे तो आप AMS dot connection class does not have a main method, मतलब यहाँ पे मेन क्लास मेरी नहीं है। तो सिंपल मैं अपने कंस्ट्रक्टर से बाहर आऊंगा, बाहर आने के बाद सबसे पहले मैं मेन बना लेता हूँ यहाँ पे, और मेन बनाने के बाद मैं सिंपल जो भी मेरा लाइक यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बाय डिफॉल्ट मैं उसको यहाँ पे कॉल करूंगा न्यू मेथड के थ्रू। अब बात आती है कि मेरी यहाँ पे डेटाबेस से हम कनेक्शन बनाएंगे कैसे। यहाँ पे क्या करूंगा, सबसे पहले एक क्लास लेता हूँ मैं यहाँ पे, क्लास डॉट एक मेथड में यूज करूंगा यहाँ पे फोर नेम, ठीक है। अब यहाँ पे सेमीकोलन लगाता हूँ, मैं आपको पहले एक्सप्लेन करता हूँ ये है क्या। अब यहाँ पे आप देखोगे एक ये क्लास है और एक ये क्लास है, दोनों में डिफरेंस ये होता है कि ये जो आप देख रहे हो ये हमारा एक कीवर्ड है, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्लास है बनी हुई, लाइक कीवर्ड। अब आप ऐसा समझो कि पब्लिक है, पब्लिक भी एक कीवर्ड है जो ब्लू कलर में आ रहा है, पब्लिक एक कीवर्ड है। इसको मैं एज ए वेरिएबल या फिर कुछ एज ए यूज नहीं कर सकता मैं इसको, ठीक है, बाय डिफॉल्ट बना हुआ कीवर्ड है। इसी तरह एक क्लास कीवर्ड है जो कि डिफाइन करता है कि हम क्लास बनाने वाले हैं। अब मैंने किसी भी मतलब बर्थडे के आगे अगर मैंने क्लास लिख दिया तो ये एज ए डिफाइन करता है कि हम लोग ये क्लास बनाने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने क्लास का सी कैपिटल लिखा है, यहाँ पे सी का जो भी मतलब जो सी लिखा वो स्मॉल में लिखा है, ठीक है। अब आपको थोड़े से रूल्स पता होना चाहिए जावा में। अगर मैं क्लास को स्मॉल में लिखता हूँ तो एज ए कीवर्ड यूज करेंगे हम उसको, अगर मैं उसको कैपिटल में लिखता हूँ तो वो मेरी क्लास बनी जाती है जो कि बाय डिफॉल्ट बनी हुई है, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा इतना। इस क्लास का एक मेथड यूज करने वाला हूँ मैं फॉर नेम। अब गाइस यहाँ पे जो भी स्ट्रिंग मैं यूज करने वाला हूँ वो मैं करूंगा अपने डेटाबेस को कनेक्ट करने के लिए, जो भी मेरा ड्राइवर है डेटाबेस का उसको फैच करने के लिए, ठीक है। com.mysql.cj.jdbc.driver। अब गाइस यहाँ पे मेरे को अपने डेटाबेस से कनेक्शन बनाना है, तो मैंने यहाँ पे कनेक्शन क्लास का जो मैंने वेरिएबल लिया था कौन, वो मैंने यूज किया कौन इक्वल टू, मेरे को यहाँ पे एक क्लास का मेरे को मेथड यूज करना है ड्राइवर मैनेजर क्लास का गेट कनेक्शन, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा driver manager dot get connection. मैंने यहाँ पे जो मेथड है गेट कनेक्शन वो मैंने यहाँ पे कॉल किया। अब गाइस मेरे को यहाँ पे यूआरएल देना, अब यूआरएल देना है मेरे को अपने MySQL का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूआरएल देता हूँ लाइक JDBC में फिर मैं यहाँ पे कॉलन लगाऊंगा MySQL, MySQL के अंदर मेरा जाके लोकल होस्ट, लोकल होस्ट के बाद मेरे को यहाँ पे देना अपना पोर्ट नंबर। बाय डिफॉल्ट 3306 होता है, तो आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है, और आपने इंस्टॉल करते टाइम अगर उसको चेंज किया हो तो आपको वो ही देना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आता है आपका यहाँ पे डेटाबेस का नेम। डेटाबेस का नेम अगर आप चेकआउट करोगे तो मेरा ऑलरेडी बना हुआ है यहाँ पे एक डेटाबेस, फिर भी मैं एक दूसरा डेटाबेस बनाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। आपको सिंपल अपना MySQL open करना है। MySQL open करने के बाद सिंपल आपको यहाँ पे लिखनी है कमांड क्रिएट डेटाबेस, डेटाबेस का नाम आपको देना है AMS। मैं यहाँ पे सिंपल AMS देता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो मेरा डेटाबेस बन चुका है। फिर आपको यहाँ पे एक कमांड और लिखनी है यूज AMS, मतलब कि इस वाले डेटाबेस के अंदर आने के लिए, ठीक है। अभी एम्प्टी है डेटाबेस, अगर आप यहाँ पर जाकर चेकआउट करोगे शो टेबल्स, यहाँ पर आपको कोई टेबल्स नहीं दिखेगी, ठीक है। यहाँ पे एम्प्टी सेट आ रहा है, ठीक है। अब सिंपल मैंने अपने डेटाबेस का नाम यहाँ पे दिया है AMS, तो मैं सिंपल यहाँ पे एक लाइन हटा के लिखूंगा AMS, ठीक है। कोमा देना है आपको, यहाँ पे रूट लिखना है, जो भी आपका यूजर नेम है MySQL का, बाय डिफॉल्ट रूट ही होता है। फिर आपको अपना पासवर्ड लिखना है, ठीक है, MySQL का पासवर्ड। यहाँ पर आप देखोगे तो ऑटोमेटिक ये आपको लाइक बता रहा है कि आपको यहाँ पे यूजर नेम लिखना है, बाकी यहाँ पर आपको पासवर्ड लिखना है, ठीक है। आपको सजेशन ऑटोमेटिक दे देता है एडवांस। मेरा पासवर्ड है MySQL का रूट, मैंने यहाँ पे रूट ही लिखा है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे स्टेटमेंट बनानी है लाइक stm equal to con dot create statement आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। अब गाइस आपको इतना बना के यहाँ पे रख लेना है, ठीक है। अब सिंपल इन दोनों का काम क्या है यहाँ पे, जब मैं यहाँ पे नेक्स्ट क्लास कोई बनाऊंगा तो कनेक्शन करने के लिए, डेटाबेस से डेटा गेट करने के लिए मेरे को ये सारा पूरा कोड नहीं लिखना पड़ेगा। यही फायदा होता है पूरा पैकेज बनाने का। अब इसको और डिटेल में मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, कोई जहां पे मैं इसको यूज करूंगा। अब मैं अगर इसको रन करता हूँ यहाँ पे पूरी क्लास को, पूरी क्लास बन चुकी है, तो यहाँ पे देखो एक एरर आ रही है, like java.lang.class not found exception com.mysql.cj.jdbc.driver, ठीक है। अब ये बता रहा है ये कि ये वाला पूरा जो आपका ड्राइवर है ना, ये पूरे प्रोजेक्ट में अभी कॉल नहीं हुआ है, ठीक है। या फिर आपने ये वाली लाइब्रेरी ऐड नहीं की, ये वाला पूरा अभी आपने ड्राइवर ऐड नहीं किया इस वाले पूरे प्रोजेक्ट में, ये एरर आएगी आपको। अब जिस भी आप MySQL से या जिस भी आप डेटाबेस से कनेक्ट करते हो तो हर डेटाबेस का एक ड्राइवर होता है जो कि आपको अपने कोड में ऐड करना पड़ता है, ठीक है। तो वो कैसे ऐड करेंगे हम, सिंपल जाना आपको लाइब्रेरी पे, लाइब्रेरी पे जाकर आपको राइट क्लिक करना है यहाँ पे, और फिर यहाँ पे करना आपको ऐड जार। अब ऐड जार में मेरे पास ऑलरेडी लाइक ड्राइवर है रखा हुआ MySQL का। अब एक बात और बता दूं आपको, इंटरेस्टिंग है ये, जिस भी वर्जन आपका MySQL है उसी वर्जन का कनेक्टर आता है, गूगल पे आपको इजीली मिल जाएगा। अगर नहीं मिल रहा तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, मैं आपको मैन्युअली शेयर कर दूंगा ये पूरे फाइल। सिंपल आपको क्लिक करके इसको ओपन करके यहाँ पे ऐड कर लेना है। अब इस वाली फाइल को मैंने अपनी सी ड्राइव में रखा हुआ है, तो आप सी ड्राइव में रख के यहाँ पे कॉल कर सकते हो, ठीक है। अब अगर मैं एक बार इसको फिर से रन करूंगा सेव करके, तो यहाँ पे कोई एरर नहीं आएगी, लाइक आ रहा है बिल्ड सक्सेसफुल। तो ये मेरी पूरी कनेक्शन क्लास थी। अगर इतने में आपको कोई भी डाउट है अभी तक, मुझे लगता नहीं कोई डाउट होना चाहिए, आप वीडियो को दोबारा से देख सकते हो या फिर मेरे को पर्सनली इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हो, अपने डाउट क्लियर कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। और गाइस नेक्स्ट वीडियो किस प्रोजेक्ट को बनानी है आप लोग मेरे को सजेस्ट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। मेरे लिए कोई फीडबैक है कमेंट बॉक्स में लेकर मेरे को बता सकते हो, ठीक है। और इसकी नेक्स्ट वीडियो जो आएगी गाइस वो उसमें हम लोग देखने वाले अपना लॉगिन पेज, लाइक हम अपना लॉगिन पेज कैसे बनाते हैं और डेटाबेस से कनेक्ट करके डेटा कैसे गेट करेंगे, उसमें इमेज कैसे ऐड करते हैं, ठीक है। और बाकी जो भी हमने यहाँ पे डेटाबेस बनाया था उसको हम कैसे यूज करेंगे, ठीक है। डेटाबेस की कोडिंग भी हैंड टू हैंड बताऊंगा मैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.